Hello friends, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको ladies socks बनाना बता रही हूँ बहुत ही इजी तरीके से। ये हमारी अंगूठे वाली socks रहेगी और ये ऑलमोस्ट चार से पाँच नंबर के लिए मैं बना रही हूँ और इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दस नंबर की सिलाई का यूज़ किया है। यहाँ पर मैंने दो कलर की वोल का यूज़ किया है। आप लेफ़्ट ओवर जो भी आपके पास बची हो उसका आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं फिफ्टी सिक्स फंदे डाल रही हूँ। सिंपल तरीके से हम फंदों को डालेंगे। आप चाहे तो डिज़ाइनर भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने अपने 56 फंदे लगाकर कंप्लीट कर दिए हैं और अब हम दोनों तरफ से लगभग 24 सिलाइयाँ इसकी उल्टी उल्टी बुनते जाएंगे, जो कि हमारी 12 लाइनें हो जाएगी। ये हमारे पैर का बॉर्डर रहेगा। ऐसे ही हम अपनी बारह लाइंस को उल्टा उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। फर्स्ट रो कंप्लीट कर ली है। आगे हम राइट साइड की तरफ से इसको भी हम एक फंदा पहला ऐसे ही उतार देंगे और दूसरे से उल्टा उल्टा ही बुनना शुरू करेंगे। ये हमारी दूसरी रो है। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर अपने बॉर्डर को बनाकर कंप्लीट कर दिया है। मैंने यहाँ पर 10 लाइंस अपनी कंप्लीट की है। आप चाहे तो इससे ज़्यादा बना सकते हैं, 12 लाइनें भी कंप्लीट कर सकते हैं। और ये हमारे पैटर्न की उल्टी साइड है और मैं यहाँ पर अपना अटैच करने जा रही हूँ सेकंड कलर। तो सेकंड कलर अटैच करने के लिए सबसे पहले 26 फंदों को हम सिंपल सिंपल अपने सेकंड कलर से ही बुनते जाएंगे 26 फंदों तक। उसके बाद हमारा बीच में यहाँ पर एक छोटा सा पैटर्न बनेगा और उसके बाद फिर से हम वापस से इन 26 फंदों को इस सेकंड कलर से ही बुनाई करेंगे। बीच में मैं इस कलर को, अपने फर्स्ट कलर को यहाँ से धागे को मैं तोड़ रही हूँ और ये जो धागा अब यूज़ होगा हमारा बीच में जहाँ पर पैटर्न बनेगा वहाँ पर यूज़ होगा।
नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, छब्बीस फंदों को मैंने यहाँ तक बुन लिया है। इसके बाद अपने फर्स्ट कलर को यहाँ पर दोबारा ऐड करेंगे। एक फंदा इसका बुन लेंगे और दोबारा से फिर से सेकंड कलर से एक फंदा और फिर से हम एक फंदा अपना फर्स्ट कलर से बुनते जाएंगे। और बाकी के जितने भी यहाँ पर हमारे फंदे बचे हैं उसको हम अपने सेकंड कलर यानी ब्लू कलर से बुनते जाएंगे। इसके बाद हम दोनों तरफ से एक फंदा इस साइड से, एक फंदा इस तरफ से घटाते जाएंगे और हर तीसरी सिलाई में ये फंदा घटता जाएगा। तो पहले हम इन छब्बीस फंदों को बुनकर कंप्लीट कर लेते हैं। उल्टी तरफ से सिलाई कंप्लीट करते हैं और आते हैं राइट साइड की तरफ से, और राइट साइड की तरफ से भी हम अपने सेकंड कलर से ही बुनते जाएंगे और साथ में हम यहाँ पर पहला फंदा घटा देंगे। दो का एक कर रही हूँ मैं यहाँ पर। इस बीच अब कोई भी फंदा नहीं घटेगा, अब सिर्फ दूसरी सिलाई में हम यहाँ पर अपना एक फंदा घटाते जाएंगे। हर तीसरी सिलाई में यहाँ पर फंदा घटेगा। अपने जहाँ तक हमारा पैटर्न है वहाँ तक पहले इसको सिंपल सिंपल बुनना कंप्लीट कर लेते हैं। और यहाँ पर अब हम लगभग पैटर्न तक पहुँच गए हैं और इस लास्ट फंदे को बुन लेते हैं। यहाँ पर फिर से हम अपने फर्स्ट कलर को यूज़ करेंगे। इस धागे को ऐसे उंगली में हम अपना दबा लेंगे और फिर से फर्स्ट कलर को उठाएंगे। अब हमें यहाँ पर एक के तीन करने हैं।
एक धागा आगे लेंगे और फिर से बुन लेंगे। अब हमारे यहाँ पर तीन बन गए हैं और जो ये बीच में ब्लू कलर है हमारा, इसको एज it is ही उतार देंगे। फिर से यहाँ पर सेम ही ऐसे ही हम बुनाई करेंगे। धागा आगे लेंगे और एक का तीन करेंगे। यहाँ से हमने अपना कलर स्टार्ट किया था तो धागा पीछे से हम टाइट कर देंगे और फिर से अपना सेकंड कलर जो है हमारा उसको यूज़ करेंगे। बाकी पूरी की पूरी सिलाई सेकंड कलर से ही कंप्लीट कर लेंगे हम। राइट साइड से बुनकर मैंने कंप्लीट कर दी है और अब आते हैं रॉन्ग साइड की तरफ से। रॉन्ग साइड की तरफ से भी पहला फंदा हर बार हम दो का एक करते जाएंगे। दो का एक कर दिया है। पैटर्न तक अब सिंपल ही बुनाई करते जाएंगे हम। ये पैटर्न के हमारे तीन फंदे हैं, इनको हम एज it is ही उतार देंगे। और ये बीच का जो हमारा फंदा है इसको हम बुन लेंगे। फिर से इन तीनों फंदों को एज it is ही हम इसको उतार देंगे और बाकी के जो फंदे हैं हम सिंपल ही इनको बुन लेंगे। ये सिलाई भी हमने कंप्लीट कर दी है। आते हैं राइट साइड की तरफ से, फिर से पहला फंदा घटाते जाएंगे, दो का एक करेंगे। और पैटर्न तक बिल्कुल सीधा सीधा बुनते जाएंगे।
पैटर्न से पहले तक मैंने इसको बुन लिया है और इसके पहले मैंने यहाँ पर दो फंदों को छोड़ दिया है। इन दो फंदों को हम इस तरफ लेके जाएंगे और ये जो हमारे तीन हमारे फर्स्ट कलर के हैं इसको हम इस तरफ लेके आएंगे। इस तरफ लाकर अब हम इन तीनों का एक कर देंगे। पहले हम इसको सिलाई पर उतार के इन तीनों का एक कर देंगे। बीच के जो दो फंदे हमारे ब्लू कलर से इसको बुन लेंगे और जो हमारा पहला का फंदा ब्लू कलर का है उसको एज it is ही उतार देंगे। ये तीन फंदे हमने इस तरफ कर दिए हैं और इस तरफ के जो दो फंदे थे वो इस तरफ हम लेकर आए हैं और पहले इन दो फंदों को बुन लेते हैं। इसके बाद तीन का एक करेंगे। बाकी के पूरे फंदों को वापस से ब्लू कलर से ही बुनते जाएंगे। फ्रेंड्स, हमारा यहाँ पर पैटर्न कंप्लीट हो जाता है और वापस से आते हैं हम उल्टी सिलाई की तरफ। तो पहले दो फंदों का एक कर लेते हैं। और बाकी के सारे के सारे फंदे ब्लू कलर में बुनते हुए हम अपने पैटर्न तक आएंगे। यहाँ पर हमारा पैटर्न शुरू होगा। ये तीन फंदे जो आपको बीच में दिख रहे हैं। तो बाकी जब तक मैं यहाँ तक बुनाई करती हूँ फिर मैं आपको उसके बाद दिखाती हूँ दोबारा से इस पैटर्न को कैसे बनाया जाएगा। फ्रेंड्स, हम यहाँ पर पैटर्न तक अपनी बुनाई कर दिए हैं। उसके बाद ये ब्लू कलर का ब्लू कलर से ही बुन लेंगे और जो हमने ट्विस्ट करके यहाँ पर ये फंदा रेड का बनाया था इसको भी ब्लू कलर से ही बुन लेंगे। तो ये बीच के हमारे फंदे हैं।
ये तीन फंदे हैं, इसमें एक फंदे को हम रेड कलर से बुन लेंगे, धागे को इस तरफ करेंगे और रेड कलर से यहाँ पर बुन लेंगे। बीच वाले फंदे को एज it is ही उतार देंगे और फिर से एक और फंदे को हम अपने पिंक कलर से बुनाई कर देंगे। इसके बाद फिर से बाकी के सारे के सारे फंदे हम ब्लू कलर से ही बुनेंगे। उल्टी तरफ से भी हमने यहाँ पर कंप्लीट कर दी है। फिर से पहले दो फंदों का एक कर देंगे और वापस पैटर्न तक सिंपल सीधा सीधा बुनते जाएंगे। तो वापस से अब हम सीधा सीधा बुनते हुए पैटर्न तक पहुँच गए हैं और फिर से यहाँ पर हमें एक फंदे का दो कर, तीन कर देना है। एक फंदा हमने बुन लिया, आगे को धागा लेकर आएंगे और फिर से इसी को ही वापस से बुन लेंगे। तो ये हमारे तीन फंदे हो गए हैं। बीच वाले फंदे को एज it is उतार देंगे और फिर से एक फंदे का तीन कर देंगे। अब पूरे के पूरे जितने फंदे हैं ब्लू कलर से ही कंप्लीट कर लेंगे इनको। सीधी सीधी सिलाई को भी कंप्लीट कर दिया है हमने। उल्टी तरफ से एज it is ही पूरा का पूरा बुन लेंगे। जो हमने ये तीन फंदे बनाए हैं इनको वैसे ही उतार देंगे हम। तो हमने उल्टी जो सिलाई है वो पैटर्न तक बुन ली है पहले दो फंदों का एक करते हुए। इन तीन फंदों को एज it is उतार देंगे और ये जो बीच का ब्लू का वाला फंदा है इसको हम बुन लेंगे। फिर से इन तीन फंदों को एज it is उतार देंगे और बाकी के ब्लू कलर से पूरे के पूरे ही हम बुन लेंगे। राइट साइड की तरफ आगे हैं, अब हम दो का एक कर लेते हैं। पैटर्न तक सीधा सीधा ही बुनते जाएंगे।
पैटर्न तक आ गए हैं। अब हमने यहाँ पर दो फंदों को छोड़ दिया है और बीच के जो हमारे ये पिंक कलर के फंदे हैं उनको हम इस तरफ लेके आएंगे, ब्लू कलर के फंदों को इस तरफ लेके आएंगे, मतलब हम फंदों को ट्विस्ट कर देंगे यहाँ पर। तो पहले इन फंदों को उठा देते हैं और पीछे से फिर अपने ब्लू कलर के फंदों को उठा देंगे। अब इन तीनों फंदों का हम एक कर देंगे रेड कलर, पिंक कलर से ही। फंदों को जो हमारे पीछे से धागे रहेंगे उनको ऐसे हम ट्विस्ट कर देंगे एक, एक दूसरे के ऊपर, ताकि हमारे जो ये आ, सिलाई है वे बिल्कुल टाइट रहे, हमारे फंदे बिल्कुल भी ढीले ना रहे। और वापस से ये जो दो फंदे हैं इनको ब्लू कलर से ही बुन लेंगे। बीच का जो ये फंदा है इसको एज it is ही रहने देंगे हम। फिर से इन दो फंदों को इस तरफ लेके आएंगे और पिंक वाले फंदों को इस तरफ लेके ट्विस्ट कर देंगे। तो पहले इन ब्लू कलर वाले फंदों को बुन लेंगे और अब हम तीन फंदों का एक कर देंगे यहाँ पर रेड कलर, पिंक कलर से ही। तो ऐसे ही हमारा एंड तक डिज़ाइन बनता जाएगा। और बाकी के फंदे ब्लू कलर से, और यहाँ पर हम धागे को इस तरह से इसके ऊपर रेड के ऊपर मोड़ के इसको बनाते जाएंगे। तो ये हमारा पैटर्न बनकर कंप्लीट हो गया है।
बाकी की हम बुनाई ऐसे ही करेंगे, दो का एक करते जाएंगे दोनों तरफ से। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर हर तीसरी सिलाई में अपने एक एक फंदे को घटा दिया है और अंत में हमारे पास यहाँ पर लगभग छः फंदे रह गए हैं, सॉरी पाँच फंदे रह गए हैं, तीन बीच में और एक एक दोनों तरफ रेड कलर से। तो अब हम वापस में जो हमारी ये घटाए हुए फंदे हैं इनको एक एक सिलाई में वापस हम उठाते जाएंगे। जितने भी आपको ये घटे हुए फंदे दिख रहे हैं इनको हम वापस से उठाएंगे। तो यहाँ पर हम अपने फंदे उठा देंगे और इसके अलावा भी हम अपने छः से सात फंदे एक्स्ट्रा बीच बीच में उठाते जाएंगे। ये हमारे घटे हुए फंदे हैं तो पहले इसको उठा देंगे। इस बीच जहाँ पर भी हमें स्पेस दिखता है तो हम वहाँ से भी अपने फंदे को उठा देंगे। तो इसको बुन लेते हैं पहले। ये बीच में थोड़ा सा स्पेस है तो यहाँ से भी हम एक फंदा अपना उठा देंगे। इसके बाद एक बुना हुआ जो हमारा हमने घटाया था फंदा उसको उठाएंगे और ऐसे ही करके पूरी सिलाई हम पहले एक तरफ से उठाएंगे फिर दूसरी तरफ से उठा देंगे। इक्वल ही हमारे दोनों तरफ से फंदे आने चाहिए। यहाँ पर मैंने एक तरफ से पूरे के पूरे अपने फंदे उठा दिए हैं जो कि ऑलमोस्ट फोर्टी सिक्स के अराउंड है और ऐसे ही दूसरी तरफ से भी उठा देंगे हम।
अब जो फंदे हमने अपनी सिलाई पे उठा दिए उनको एक सिलाई वापस से बुनते जाएंगे उल्टा उल्टा करके। उल्टी तरफ से हम उनको सीधा बुनेंगे तो ये राइट साइड की तरफ से हमें उल्टे ही दिखेंगे। तो ऐसे ही पूरी सिलाई बुन लेंगे हम, फिर उसके बाद दूसरी तरफ से भी उठा देंगे। मैंने यहाँ पर अपने फंदों को डिवाइड कर दिया है और इसी तरीके से हम चौदह से पंद्रह लाइंस एक तरफ और चौदह से पंद्रह लाइंस दूसरी तरफ बनाते जाएंगे। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर बारह लाइनें अपने बुनकर कंप्लीट कर दी है और इसके बाद हम अपने बारह फंदों को यहाँ पर घटा देंगे और सेम एज it is ही हम बारह लाइनें इस तरफ से भी कंप्लीट करेंगे।
मेरा नाम है बुगाटी ट्वेंटी फाइव।
पहला फंदा ऐसे ही उतार रही हूँ, फिर पीछे वाले फंदे को आगे उतार देंगे तो इसलिए हमारा फंदा घट जाएगा। एक फंदा घट गया है, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। और इस फंदे को वापस इसी में ही ले लेंगे। तो यहाँ पर हमने बारह फंदे घटा लिए हैं और अब हम सेम बारह लाइनें ऐसे ही इस तरफ भी बुन लेंगे और फिर से बारह फंदों को यहाँ पर भी हम घटा देंगे।
दूसरी तरफ से भी मैंने अपनी बारह लाइनें बुनकर कंप्लीट कर दी है और ऊपर से मैंने इसके बारह फंदे घटा दिए। तो अब हमारे दोनों तरफ से बारह फंदे घट चुके हैं। तो हम अपने दोनों सिलाई को ऐसे ही मिला देंगे और इन दोनों सिलाइयों के फंदों को हम एक साथ ही घटाते जाएंगे। जैसे हम अपने शोल्डर के कंधों पे जो हम बुनाई करते हैं वहाँ से घटाते हैं वैसे ही घटाते जाएंगे। तो यहाँ पे हमें ज़रूरत रहेगी तीसरी सिलाई की। तो दोनों सिलाई से एक एक फंदा उठाते जाएंगे और जब हमारी दूसरी सिलाई पे दो आए तो पीछे वाले फंदे को आगे गिरा देंगे। एक फंदा एक सिलाई से और दूसरा फंदा दूसरी सिलाई से, तो दोनों फंदों को एक साथ बुनेंगे। ऐसे ही दूसरा फंदा दोनों को बुनकर एक करेंगे। अब राइट हैंड की सिलाई पे हमारे दो फंदे आगे हैं तो पीछे वाले फंदे को आगे उतार देंगे। ऐसे ही हम सारे के सारे फंदे दोनों सिलाई के घटा देंगे। तो अब हमें फिर यहाँ पर सिलाई करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। आप चाहे तो इसको सुई से भी बंद कर सकते हैं फंदों को। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर सारे के सारे फंदे बंद कर दिए हैं और अब एड़ी वाली तरफ आ जाते हैं। तो यहाँ से मैंने अपने धागे को छोड़ दिया है और इसकी कटिंग करके अब यहाँ से हम सिलाई करेंगे अपनी नीडल से। तो यहाँ से पूरी एड़ी वाली साइड से हम नीडल से बंद कर देंगे और उसके बाद आते हैं फ्रंट साइड की जो हमारे थंब का और फिंगर्स का रहेगा। तो यहाँ से भी हम इसको बीच से बंद कर देंगे ऐसे करके और फिर दोनों तरफ से इसकी सिलाई करेंगे। एड़ी वाली साइड से मैंने इसको बंद कर दिया है सिलाई करके और आते हैं फ्रंट साइड की तरफ से। सबसे पहले हम इस तरीके से इसको अटैच कर लेंगे अपना फ्रंट और बैक साइड की तरफ और बीच से अच्छे तरीके से अपनी नीडल से सिलाई कर देंगे।
यहाँ से हम अपनी स्टिचिंग को पक्का करेंगे और उसके बाद दोनों तरफ से हम इसकी सिलाई करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर दोनों तरफ से सिल के बंद कर दिया है और चलिए अब इसको सीधा कर लेते हैं कि हमारी ये socks कैसे बनकर निकलती है। और इसको अपने पैरों पर हम लगा के देखेंगे पहले। कुछ इस तरीके से इसका लुक आता है और पैरों में लगाने के बाद भी ये बहुत सुंदर दिखती है। तो आप देख सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.